Hello students, how are you? I hope you are fit and fine. Students, today in this video I will discuss division of polynomials to monomials. So students, without wasting time, let's start now. Number seven में आपको दिया गया है एट Bracket में x power three y की पावर टू जेड की power two plus x power two y की पावर थ्री जेड की power two plus x power two y की पावर टू जेड की पावर थ्री, ये सब Bracket में है, divided by four x power two y की पावर टू और जेड की पावर टू। यानी कि यहाँ पे आपको दिया है Trinomial, ये Trinomial का डिवाइड, Trinomial में आपको डिवाइड करना है ये मोनोमियल का, ठीक है। ये Trinomial है और ये मोनोमियल है, Trinomial में आपको मोनोमियल का डिवाइड देना है, ठीक है। आप कैसे करेंगे, आपके करने का तरीके अलग अलग हो सकते हैं, ठीक है। मैं आपको इस क्वेश्चन को दो तरीके से सोल्व करके बता रहा हूँ। आप पहला तरीका समझेंगे, इसके बाद में आपको मैं सेकंड तरीका समझा रहा हूँ। देखो, पहला तरीका मैं आपको कॉमन लेके समझा रहा हूँ, इसके बाद में सेकंड वाला जो तरीका होगा उसको मैं डिवाइड के थ्रू आपको समझा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे आप कॉमन लेकर सोल्व करेंगे, मैं डायरेक्ट सोल्यूशन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे डायरेक्ट सोल्व करेंगे, यहाँ पे आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम कॉमन क्या ले सकते हैं तीनों टर्म में से, तो आप देखेंगे x power to यहाँ पे भी है, x power y की पावर टू यहाँ पे भी है, z की पावर टू यहाँ पे भी है, ठीक है। यानी कि x power to y की पावर टू z की पावर टू आप तीनों में से कॉमन ले सकते हैं। तो आप यहाँ पे कॉमन लेंगे तो कितना हो जाएगा, एट एक्स पावर टू और वाई की पावर टू और जेड की power two, maximum to maximum इन तीनों में से आप क्या कॉमन ले सकते हैं, एक्स पावर टू वाई की पावर टू और जेड की पावर टू। कॉमन लेना का मतलब क्या हुआ कि आप जो कॉमन ले रहे हैं इसमें इसका इस प्रत्येक टर्म में आपको डिवाइड करना है, ठीक है। डिवाइड करेंगे देखेंगे, देखिए x power to इसमें डिवाइड करेंगे कितना बचेगा, बचेगा यहाँ पे आपका x बच जाएगा, और y का इसमें डिवाइड करेंगे y तो कैंसिल आउट हो गया, बचा कितना z। अब z का भी डिवाइड कर देंगे, यहाँ पे टोटल सीधा सिंपल से बात हो गया। अगर आप इसमें x y z का डिवाइड करेंगे तो बचेगा सिर्फ x, और साथ में अब यहाँ पे आप डिवाइड करेंगे तो देखो यहाँ पे क्या बच जाएगा, x power to, तो x power to cancel, ठीक है, y की पावर टू से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा यहाँ पे y, और z की पावर से z की पावर टू से कैंसिल हो, बचेगा क्या यहाँ पे y बच जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको y बचेगा और इसमें से क्या बच जाएगा तो आपका x बचा था, और साथ में यहाँ पे क्या बच जाएगा पता है आपको, आप समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे z बचेगा। क्यों कैसे, अब देखिए x power to है, x power to से x power two cancel out हो जाएगा, y की पावर टू से y की पावर टू कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पे z की पावर थ्री है तो z की पावर थ्री है, यहाँ पे z की पावर टू माइनस होगा तो कितना हो जाएगा, वन बचेगा ना, तो यहाँ मतलब कि z बच जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपने आप वापस आपको ये लाना है तो क्या करोगे, इसका वापस इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो देखोगे, देखिए यहाँ पे मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा, x power three हो जाएगा, y और z की पावर y की पावर टू z की पावर टू ये वापस आ जाएगा, ठीक है। और साथ में इसका मल्टीप्लाई वापस करोगे तो यहाँ पे y की पावर एक प्लस हो जाएगा, ठीक है। Y वाला कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई में क्या होता है, पावर को ऐड कर दिया जाता है, और डिवाइड में क्या करते हैं, पावर को माइनस करते हैं, ठीक है। अब देखो मल्टीप्लाई वापस करोगे तो वापस आ जाएगा, ठीक है, और साथ में इसका मल्टीप्लाई इसके साथ करोगे तो वापस ही आ जाएगा, ठीक है।
कॉमन का लेने का मतलब होता है कि सीधा आपको उसमें जो कॉमन ले रहे हैं उसका इसमें प्रत्येक टर्म में डिवाइड करना, ठीक है। जो बाहर लिखा है उसका प्रत्येक टर्म में डिवाइड ही करना ही कॉमन कहलाता है, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। हमने इसमें से पूरे में से क्या कॉमन लिया, x square y square z square को कॉमन लिया और ये एट पहले से था तो ये आ गया, और बचा क्या है हमारा पे x plus y plus z बचा, और यहाँ डिवाइड में हमें क्या दे रखा है फोर एक्स पावर टू और वाई की पावर टू और जेड की पावर टू। अब देखिए अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, इसका डिवाइड कर देंगे, ठीक है। जब इसमें डिवाइड करना है यानी कि eight x power two y की पावर टू और जेड की पावर टू में x plus y plus z ये भी है इंटू में है, ठीक है। इसमें हमें डिवाइड करना है फोर एक्स पावर टू वाई की पावर टू और जेड की पावर टू का डिवाइड करना है, यानी कि अब देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर एक्स से एक्स स्क्वायर से कट जाएगा, क्यों, यहाँ सब मल्टीप्लाई में है, मल्टीप्लाई में है तभी कटेगा, आप प्लस माइनस में रहेगा तो आप बिल्कुल नहीं काट सकते, ठीक है। इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ सब मल्टीप्लाई में है, ये मल्टीप्लाई में है इसलिए हम इसको काट सकते हैं, ठीक है। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा, जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर कट जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, ठीक है। तो यानी कि फाइनली हमारा आंसर क्या आ रहा है, फाइनली आप देखेंगे यहाँ पे आंसर आपका क्या आ रहा है, two into x plus y plus z. देखेंगे ये हमारा पूरा कैंसिल आउट हो गया, बचा two into x plus y plus z. इसको थोड़ा सा आप मल्टीप्लाई करके लिखना चाहें तो आप ये भी लिख सकते हैं two x plus two y plus two z, ठीक है। इसका मतलब है कि प्रत्येक टर्म में मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। अगर आप मल्टीप्लाई करके लिखना चाह रहे हैं तो आप ये लिख सकते हैं आंसर, ठीक है, नहीं तो आप ये आंसर भी इसका लिख सकते हैं। इसका फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, two x plus two y plus two z, या तो आप लिखें टू इंटू ब्रैकेट में x plus y plus z. ये इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। आई होप दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा इस क्वेश्चन का आंसर ये कैसे आया है और क्यों आया है, ठीक है। इसको मैं आपको सेकेंड तरीके से सोल्व करके बता रहा हूँ, डायरेक्ट डिवाइड करके, ठीक है। Each and every terms has been divided, how to divide explain you, so watch continue. मैं आपको यहाँ पे सेकंड तरीके से सोल्व करके बता रहा हूँ, आप ध्यान से देखेंगे और समझेंगे। देखिए यहाँ पे दिया गया है एट एक्स पावर थ्री वाई की पावर टू जेड की power two plus x power two y की पावर थ्री जेड की power two plus x power two y की पावर टू जेड की पावर थ्री में इसमें हमें डिवाइड करना है मोनोमियल्स का, यानी कि फोर एक्स पावर टू वाई की पावर टू और जेड की पावर टू का हमें डिवाइड करना है। देखेंगे यहाँ पे ये मल्टीप्लाई में है तो ये से इससे कट गया, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, यानी कि यहाँ पे कितना आ गया, टू आ गया है। ये जो बचा हुआ है ना, इसका मतलब अगर ये डिवाइड में है ना तो इसका मतलब ये इसके डिवाइड में भी है और ये इसके डिवाइड में भी है और ये इसके डिवाइड में है, यानी कि यहाँ पे आपको ऊपर थ्री टर्म दिए गए हैं और नीचे क्या है, एक ही टर्म है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये नीचे वाला जो एक टर्म है इस तीनों टर्म के साथ में इंडिविजुअल डिवाइड होगा, ठीक है। देखिए एक्स पावर थ्री वाई की पावर टू और जेड की पावर टू है, इसमें आपको डिवाइड करना है एक्स पावर टू और वाई की पावर टू और जेड की पावर टू का, प्लस एक्स पावर टू और वाई की पावर थ्री और जेड की पावर टू में डिवाइड करना है एक्स पावर टू वाई की पावर टू और जेड की पावर टू का, प्लस एक्स पावर टू वाई की पावर टू और जेड की पावर थ्री में आपको डिवाइड करना है एक्स पावर टू वाई की पावर टू और जेड की पावर टू का, ठीक है। और साथ ही साथ आपको ये बात का ध्यान रखना है कि जो ये टू है, इस टू का भी मल्टीप्लाई आपको ईच एंड एवरी टर्म में करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पे भी करना पड़ेगा और यहाँ पे भी करना पड़ेगा या और यहाँ पे भी करना पड़ेगा। या तो आप यहाँ पे मल्टीप्लाई कर सकते हो, अगर नहीं करना चाह रहे तो इसको आपको ब्रैकेट के बाहर ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। इसको आप ध्यान रखिएगा कि ये ब्रैकेट के बाहर अभी है, यानी कि ये यहाँ पे है, आप इसको बात को ध्यान रखें, नहीं तो अगर आप चाहें तो इसका ईच एंड एवरी टर्म में आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बट मैंने इसको अभी ब्रैकेट के बाहर ही रखा है, इस बात को आपको ध्यान से समझ के चलना है, ठीक है। देखिए अब यहाँ एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर काटेंगे तो बचेगा क्या, यहाँ पे पावर माइनस हो जाएगी तो बचेगा क्या, यहाँ पे, यहाँ पे देखेंगे आप तो यहाँ क्या बच जाएगा हमारा, एक्स बच जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक्स पावर टू है, इसको आप क्या लिख सकते हैं, x power two into x लिख सकते हैं। इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको देखेंगे आप लिखेंगे तो x power two into x, क्यों, क्योंकि हमको पता है एक्स पावर थ्री लिखना है, तो एक्स स्क्वायर में आप एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो यह एक्स पावर थ्री हो जाएगा। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा तो बचेगा क्या, यहाँ पे एक्स बचेगा, और वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर, जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर, यहाँ बचा क्या, तो यहाँ ब्रैकेट के बाहर टू था, अब देखिए अंदर क्या बचेगा, यहाँ बचा सिर्फ एक्स, ठीक है। और यहाँ पे आप डिवाइड करेंगे तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, वाई स्क्वायर से जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर, और यहाँ पे वाई का स्क्वायर है तो यहाँ पे वाई की पावर थ्री है, तो दो बार कट जाएगी पावर, बचा कितना, वाई बचा, ठीक है, यानी कि यहाँ पे वाई बच जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर यहाँ पे कट जाएगा, और यहाँ पे सिर्फ जेड, और यहाँ बचा था हमारा वाई और यहाँ बचा था हमारा एक्स, ठीक है। तो x plus y plus z, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को भी सोल्व किए तो आपका इसका फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, two into x plus y plus z. या तो आप इसको सिंप्लीफाई करके लिखना चाह रहे हैं तो आप इसको two x plus two y plus two z भी आप इसको लिख सकते हैं। ये क्वेश्चन का फाइनल आंसर। आपको मैंने फर्स्ट तरीके से भी क्वेश्चन को सोल्व करके बताया था तो उसका आंसर भी two x plus two y plus two z भी आया था। आप सेकंड तरीके से भी क्वेश्चन को सोल्व करेंगे तो इसका आंसर भी two x plus two y plus two z ही आएगा, ठीक है। ये आपका एक तरीका हो सकता है, या तो आप इसको आंसर लिख सकते हैं या तो आप इसको आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। ये दोनों आंसर आपका सही माना जाएगा, ठीक है। ये सही तरीका होता है क्वेश्चन को आंसर देने में। क्वेश्चन नंबर एट में आपको दिया गया है ब्रैकेट में x power three plus two x power two plus three x bracket में है, डिवाइड करना है आपको टू एक्स, यानी कि ट्राइनोमियल में आपको मोनोमियल का डिवाइड करना है। देखिए कैसे किया जाएगा, दो तरीके से क्वेश्चन को सोल्व करके मैं आपको बता रहा हूँ। पहले पहले तरीका देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको मैं फर्स्ट तरीका सोल्व करके बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको मैं सेकंड तरीके से क्वेश्चन को सोल्व करके बताऊंगा। क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे और ध्यान से समझेंगे। देखो मैं पहले जो तरीका से सोल्व करके बता रहा हूँ वो है कॉमन मेथड, ठीक है। वहाँ पे मैं कॉमन लेके क्वेश्चन को सोल्व कर बता रहा हूँ, ठीक है। कॉमन क्या होता है यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, थोड़ा सा आप समझ जाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या कॉमन ले सकते हैं इन तीनों टर्म में से, यहाँ पे x है और यहाँ पे भी x power to है, यहाँ पे भी x power three है, जो सबसे कम रहेगा उसी को आप कॉमन ले सकते हैं। यहाँ पे x की पावर कितनी है, वन है, तो यानी कि आप इन तीनों में x है ना, तो आप x common ले सकते हैं तीनों में से, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे आप टू है, थ्री है, तो ये आप टू और थ्री में से कुछ कॉमन ले नहीं सकते, यानी कि आप डायरेक्ट सिर्फ x common ले सकते हैं। X common ले रहे हैं मतलब कि आप ईच एंड एवरी टर्म में आपको x का डिवाइड करना है, यानी कि प्रत्येक पद में आपको x का डिवाइड करना है, जो बचेगा वो आपको कॉमन लेने के बाद वो प्रक्रिया होगा, ठीक है। यानी कि आपको x common लिया है आपने, तो इसमें x में डिवाइड करेंगे कितना बच जाएगा यहाँ पे x power to. क्यों, हमको पता है सेम वेरिएबल में पावर सब्ट्रैक्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे x power to है, तो x में आपको डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स पावर थ्री था उसमें से एक पावर को माइनस कर देंगे, यानी कि एक्स पावर वन है ना, तो आप माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स पावर टू बचेगा, तो वही लिखा गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको थोड़ा समझ के चलना है चीज़ों को, क्योंकि मैं आपको समझा चुका हूँ कि डिवाइड के रूल में आपको ये समझना रहता है कि भाई वेरिएबल सेम है तो आप क्या करेंगे, पावर को माइनस कर देंगे और कोएफिशिएंट का डिवाइड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे कोएफिशिएंट वन था, यहाँ पे भी कोएफिशिएंट वन था, तो वन वन का डिवाइड करके वन ही। अब देखिए आगे सोल्व करेंगे तो इसके बाद में क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, कोएफिशिएंट वन है, यहाँ पे कोएफिशिएंट टू है, तो टू में वन का डिवाइड करेंगे टू आएगा, तो यहाँ पे टू, और साथ में यहाँ पे आप डिवाइड करेंगे एक्स का, ठीक है, कितना हो जाएगा, एक्स ही बचेगा, ठीक है। क्यों, हमको पता है यहाँ पे एक्स पावर टू है और यहाँ पे एक्स है, तो पावर माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पावर माइनस हो जाएगा। एक्स पावर टू है तो यहाँ पे टू में से वन माइनस करेंगे तो वन बच जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हो गया एक्स पावर वन। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जब आप डिवाइड करेंगे थ्री एक्स में एक्स का डिवाइड करेंगे तो एक्स से एक्स कट जाएगा तो बचेगा क्या, थ्री बचेगा, तो यहाँ पे थ्री आ गया, ठीक है। अब वापस इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा, क्यों, क्योंकि देखिए आप एक्स पावर टू में एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे एक्स पावर थ्री हो जाएगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स पावर टू आ जाएगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री एक्स आ जाएगा, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा ये सारी बातें। तो अब इसमें आपको डिवाइड करना था कितने का भाई, टू एक्स का डिवाइड भी करना था। यहाँ पे अब एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, बचा क्या है उसको लिख लेते हैं, क्या बचा यहाँ पे ऊपर वन और नीचे टू, और ब्रैकेट में क्या बचा x square plus two x plus three. ये आपका क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो गया। आप लिख सकते हैं क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या हो गया, one by two x square plus two x plus three, इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो गया। एट को मैं सेकंड तरीके से सोल्व करके बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको दिया गया है x power three plus two x power two plus three x में आपको डिवाइड करना है टू एक्स का, यानी कि टू एक्स यहाँ नीचे, इसका मतलब क्या हुआ कि ये टू एक्स का डिवाइड आपको x square x power three के साथ में भी करना है और इस टू एक्स का डिवाइड आपको टू एक्स स्क्वायर के साथ में भी करना है और साथ में इस टू एक्स का डिवाइड आपको थ्री एक्स के साथ में भी करना है। देखिए यहाँ पे इंडिविजुअल डिवीजन हो जाएगा, तो उसको मैं आपको लिख के बता रहा हूँ। तो यहाँ पे x power three में डिवाइड करेंगे टू एक्स का plus two x power two में डिवाइड करेंगे टू एक्स का प्लस थ्री एक्स में डिवाइड करेंगे आप टू एक्स का, तो ये इससे कैंसिल आउट हो गया और साथ में यहाँ पे एक्स पावर टू है, सेम वेरिएबल है, पावर सेपरेट हो जाएगा, यानी कि अब यहाँ पे हो जाएगा one by two x power टू, एक बार पावर माइनस हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे बच जाएगा एक्स पावर टू, और साथ ही साथ यहाँ देखेंगे तो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा क्या, एक्स पावर वन, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे अब देखेंगे थ्री बाय टू और यहाँ पे एक्स कट गया है। हम यहाँ पे क्या करते हैं, वन बाय टू सब में से कॉमन ले लेते हैं। वन बाय टू कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे क्या बच जाएगा, यहाँ पे तो टू नीचे है ही नहीं, तो यहाँ पे आपको टू एक्स लिखना पड़ेगा, ठीक है। और साथ में यहाँ पे वन बाय टू कॉमन ले लेंगे तो बचेगा यहाँ पे थ्री। तो आप इसमें से वन बाय टू कॉमन लेंगे तो आपको बच जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। यही आपका क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन का भी आंसर क्या आ रहा था, one by two x square plus two x plus three, तो यहाँ पे भी आ गया one by two x square plus two x plus three. आपको ये नहीं समझ में आया होगा कि यहाँ पे टू कैसे आ गया, ठीक है, यहाँ पे टू तो था ही नहीं, तो बट यही आपको समझना है, ठीक है। जैसे कि अगर आप यहाँ कॉमन लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे टू होना चाहिए, और वापस से आप इसमें डिवाइड करिए, देखिए इसमें जब आप वापस डिवाइड करना जाएंगे तो यहाँ पे टू ऊपर है और टू नीचे है, तो टू से टू कट जाएगा, तो यहाँ बचेगा क्या, एक्स आ जाएगा ना। तो वापस आप मल्टीप्लाई करो, ये आ जाना चाहिए, तो आप समझ लो आपने जो किया है वो सही किया, ठीक है। आप वापस इसमें डिवाइड कर मल्टीप्लाई करेंगे तो आप इसमें देखो मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, one by two x square हो जाएगा, और वापस इसमें मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, टू बाय टू हो जाएगा, तो ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा ना, बचेगा एक्स आ जाएगा ना, तो वापस आ गया ये आपका, यानी कि आपने सही किया है, ठीक है। और साथ में साथ इसका आप मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, तो देखिए तो यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करेंगे थ्री बाय टू हो जाएगा डायरेक्ट, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा सेकंड तरीके से आंसर ये कैसे आया है और ये फर्स्ट तरीके से आंसर ये कैसे आया है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बाइनोमियल में आप बाइनोमियल का डिवाइड कैसे करेंगे और ट्राइनोमियल में आप बाइनोमियल का डिवाइड कैसे करेंगे, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में सीखने वाले हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।